नमस्कार, The India Top देख रहे हैं, मैं हूं आपके साथ बिरजू सिंह। Bihar में जब भी कोई आपदा आता है, कोई खड़ा हो ना हो, सत्ता और विपक्ष नजर आए ना आए, लेकिन Pappu Yadav जरूर नजर आते हैं। Pappu Yadav इस वक्त पूर्णिया से निर्दलीय सांसद हैं और वो न सिर्फ पूर्णिया बल्कि Bihar के किसी भी जिले में जहां कोई घटना दुर्घटना होती है वो वहां पर पहुंच जाते हैं और सबसे पहले वो पीड़ित परिवार से मुलाकात कर उस परिवार को न सिर्फ उम्मीद जगाते हैं बल्कि उनके साथ हर तरीके से खड़े नजर आते हैं, मदद करते हैं, आर्थिक मदद करते हैं। इस तस्वीर को देखिए, ये तस्वीर सुपौल की है। दरअसल आपको मालूम है कि Bihar का कोसी का इलाका, जो सीमांचल का इलाका है, वो पूरी तरीके से जलमग्न हो चुका है। एक बड़ी आफत आई है सीमांचल के इलाके में। हजारों की संख्या में जो लोग हैं वो डूबते हुए घरों को छोड़कर पलायन कर चुके हैं। लोगों के पास खाने पीने को कुछ नहीं है। सरकार सिस्टम पूरी तरीके से फेल है, विपक्ष का कोई नेता नजर नहीं आ रहा है, लेकिन Pappu Yadav हैं। Pappu Yadav पूर्णिया से सुपौल पहुंचते हैं, तमाम पीड़ित परिवारों से मुलाकात करते हैं, उनके लिए खाने पीने को लेकर न सिर्फ बंदोबस्त करते हैं बल्कि तमाम पीड़ित परिवारों को पाँच पाँच सौ रुपये देते नजर आ रहे हैं। मतलब Pappu Yadav सुपौल पहुंचे हैं और वहां पर वो पैसा बांट रहे हैं उन जरूरतमंद परिवारों को जिनके पास खाने का पीने का कुछ नहीं है, सब कुछ डूब चुका है, लेकिन Pappu Yadav हैं। क्योंकि विपक्ष के नेता Tejashwi यादव इस वक्त दुबई में है, मानो उनको Bihar से कोई मतलब नहीं है। Bihar डूब जाए या कुछ भी हो जाए कोई मतलब नहीं है। सरकार दावे करती है कि सरकार का सिस्टम काम कर रहा है, लेकिन फिलहाल सरकार के सिस्टम पूरी तरीके से फेल नजर आ रही है। बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों में क्या होता है सिस्टम किसी को कुछ पता नहीं है। सरकार के अधिकारी तब पहुंचते हैं जब सब कुछ ठीक हो जाता है। हम आपको बताने आए हैं कि Pappu Yadav देखिए पूर्णिया से चलकर सुपौल पहुंचते हैं और न सिर्फ सुपौल बल्कि आसपास के जितने इलाके हैं, जो सीमांचल का इलाका है जहां इस वक्त बाढ़ का पानी जो है लोगों के घर में घुस चुका है, वहां वहां Pappu Yadav पहुंच रहे हैं, लोगों की मदद कर रहे हैं, लोगों के लिए खाने पीने की व्यवस्था कर रहे हैं, जो मदद होनी चाहिए वो कर रहे हैं, लोगों को पैसा भी दे रहे हैं। पर व्यक्ति पाँच सौ रुपये, एक व्यक्ति को पाँच सौ रुपये मिलेगा तो जाहिर सी बात है कि वो खाने पीने की व्यवस्था Pappu Yadav जो दे रहे हैं उसके अलावा भी बहुत कुछ कर सकता है और मदद Pappu Yadav कर रहे हैं। और इसीलिए Pappu Yadav को कहा जाता है कि ये गरीबों के मसीहा हैं। Pappu Yadav न सिर्फ सीमांचल बल्कि Bihar के किसी भी इलाके में जब भी कोई घटना दुर्घटना होती है, कोई आपदा आता है, आप कोरोना को याद कर लीजिए, जब लोग डर रहे थे एक बाप बेटा से मिलने में, तब Pappu Yadav शमशान घाट पर जाकर लोगों की हालचाल लेते थे कि भाई वहां पे जो लाशें जल रही है उनके साथ जो लोग आए हैं उनकी क्या स्थिति है, अस्पताल में क्या है, अस्पताल में कोई किसी का परिवार एडमिट था कोरोना के कारण तो वो परिवार मिलने नहीं जाता था, तब Pappu Yadav जाते थे, मतलब जान की परवाह नहीं थी। और इसीलिए Pappu Yadav को गरीबों का मसीहा कहा जाता है। ये तस्वीर Pappu Yadav दिन से रात, रात से दिन, सुबह से शाम, दिन रात बाढ़ पीड़ितों के मदद में लगे हुए हैं। और इस तस्वीरों को देखिए, तमाम नेता आपको नजर नहीं आएंगे। विपक्ष के नेता Tejashwi यादव विदेश में है, दुबई में है। कहा जा रहा है कि वो इस वक्त दूसरे मूड में है, दूसरी पार्टी कर रहे हैं। वो Bihar डूब रहा है लेकिन उनसे उनको कोई मतलब नहीं है। Pappu Yadav के इस कार्य को लेकर आपका क्या मानना है, आप अपनी राय को कमेंट्स बॉक्स में रखिए। अगर आप मेरे चैनल को यूट्यूब पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो कर लीजिए।